केशव मौर्य का बयान आया, वो कहते हैं हम ही से बात कर लेते हैं, हम कोई तरीका निकाल देते हैं, आप क्यों छोड़ के चले गए? कई BJP वाले बोल रहे हैं बात करते कोई रास्ता निकल आता सुलह का।
भाई देखो, आप केशव मौर्य जी की बात कर रहे हैं, वो हमारे छोटे भाई हैं। यद्यपि उप मुख्यमंत्री जरूर हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार में उनकी हालत बेचारे जैसी रही है। वो अपना रोना कभी-कभी खुद रोते भी रहे हैं। इसलिए जो बेचारा है उस बेचारे को मैं अपनी बात क्यों बताऊंगा? जो अपने लिए कुछ नहीं कर सकता वो उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति पिछड़ों के लिए क्या करेगा? इसलिए बेचारे को बेचारे की हालत में रहने दीजिए।
आप उनको बेचारा बोल रहे हैं, वो तो Deputy CM है। अब अगर Deputy CM भी बेचारा हो तो असली बेचारा क्या होगा उसका?
आप Deputy CM होते हुए भी बेचारे हैं, यही रोना है कि कहने के लिए Deputy CM है लेकिन हालत बेचारे जैसी है।
अच्छा, हमने 2014 के बाद देखा कि कई सारी non Jatav Dalits, non Yadav OBCs BJP के साथ जुड़े। क्या आपको लगता है कि पार्टी इन तमाम कम्युनिटीज, इन तमाम समुदाय के लोगों की जो जरूरतें हैं, जो उनकी हसरतें हैं, उन्हें पूरा करने में कामयाब रही? क्योंकि अगर BJP चुनाव जीतती है जैसे उन्होंने पहले जीते हैं, उसमें इन नॉन यादव ओबीसीज का बहुत बड़ा योगदान होगा। उन्हीं के आधार पे, उन्हीं के दम पे BJP उत्तर प्रदेश जैसा चुनाव जीत सकती है।
देखिए, वो भी मेरी then थी। मैं बहुजन समाज पार्टी छोड़ा था, भारतीय जनता पार्टी में आया था। बहुत बड़ा जनाधार बहुजन समाज पार्टी से निकल करके मेरे साथ बहुजन समाज पार्टी से निकल करके भारतीय जनता पार्टी में गया था। वो भारतीय जनता पार्टी जो चौदह साल वनवास झेली थी, रातों रात पहाड़ जैसी पार्टी बन गई। भारतीय जनता पार्टी का बम बोल गया और नतीजा हुआ एक तरफा, उसका चुनाव चल गया और पूर्ण प्रचंड बहुमत की सरकार बनाई। आज मैं भारतीय जनता पार्टी अगर छोड़ा हूं तो जिस तरीके से मेरे छोड़ने के बाद आज बहुजन समाज पार्टी खत्म हो गई, उसी प्रकार से मेरे छोड़ने के बाद भारतीय जनता पार्टी का वनवास भी तय हो जाएगा।
आपके खुद के हिसाब से, अलग-अलग विश्लेषक अपना अनुमान लगाएंगे, आपके खुद के हिसाब से स्वामी प्रसाद मौर्य की राजनीतिक हैसियत क्या है? अगर आप छोड़ते हैं, आपके हिसाब से BJP का कितना वोट कटेगा, आप क्या मानते हैं?
देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य व्यक्ति नहीं है, वो पूरे प्रदेश के लाखों लाख गरीब, दलित, पिछड़े समाज के नेता हैं, इनके हितों की लड़ाई लड़ते रहे, संघर्ष करते रहे, जब भी जनजातीय अत्याचार पड़ी पहाड़ की तरह खड़े हो जाते रहे, हाउस में या हाउस के बाहर इनकी बात को मजबूती से उठाते रहे हैं, मंत्री के रूप में जबरदस्त इनके हितों के लिए काम किया है। इसलिए अगर स्वामी प्रसाद मौर्य कोई निर्णय ले रहे हैं तो प्रदेश का अनुसूचित जात, जनजात और पिछड़ा वर्ग निर्णय ले रहा है। और इसीलिए जिस अनुसूचित जात, जनजात और पिछड़े वर्गों ने इनकी सरकार बनाई, उसी अनुसूचित जात, जनजात और पिछड़े वर्गों के आरक्षण को ये अजगर की तरह निकल गए। अब मौका आया है वही दलित और पिछड़ा जिसने इनकी सरकार बनाई थी, वही इनकी सरकार की ताबूत में कील बिगाड़ेगा।
अच्छा, मैं एक चीज पूछना चाहता हूं, पर तब पूछूँगा अगर आप बुरा ना माने। ये मैं जानना चाहता हूं कि बिहार में लोग जब मैं घूमता था कहते थे कि रामविलास पासवान वहां के मौसम वैज्ञानिक हैं। अब मैं हाल ही में देख रहा हूं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के मौसम वैज्ञानिक बनने की कोशिश स्वामी प्रसाद मौर्य कर रहे हैं कि जब बीएसपी की सरकार थी बीएसपी के साथ थे, आ, सपा की स, नहीं, BJP की सरकार बनी BJP में आ गए। अब इनको क्या ये लग रहा है कि सपा की सरकार आएगी इसलिए मौसम वैज्ञानिक की भूमिका में कम से कम आप सोच रहे हैं इस वजह से आप जुड़ रहे हैं सपा के साथ?
ऐसा है, बहुत से मीडिया के चैनल के और बहुत से प्रिंट मीडिया के, बहुत से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, बहुत से बड़े बड़े संपादक, बड़े बड़े पत्रकार, बड़े बड़े रिपोर्टर को मैंने देखा है, हर साल चैनल बदलते हैं, हर साल अखबार बदलते हैं, हर साल प्रिंट मीडिया बदलते हैं, हर साल कोई संपादक एक से दूसरे में जाता है। वो अवसरवादी होते हैं क्या? परिस्थितियों के कारण ऐसा होता है। इसलिए ये ऐसी बात करने वाले लोग घिनौनी सोच के लोग हैं जो चाहते हैं उनके मनमानेपन को गुलाम की तरह बर्दाश्त करें, उनके मनमाने पर का प्रतिकार न करें, उनके मनमाने पर का विरोध न करें। और स्वामी प्रसाद मौर्य हमेशा सम्मान स्वाभिमान की लड़ाई लड़े हैं। जो भी स्वामी स्वामी जो भी सम्मान स्वाभिमान से टकराएगा, स्वामी प्रसाद मौर्य चुप नहीं बैठेंगे, बल्कि करारा जवाब भी देंगे, अवसर आने पर उनको पटकनी भी देंगे।